आज हम लोग बात करेंगे इन मूंगफलियों के बारे में। सर्दियों का मौसम है, सभी घरों में ये मूंगफलियाँ ज़रूर आती होंगी, पर इनका क्या करते हैं हम, इनके सीड्स को निकाल कर छिलकों को हम लोग डस्टबिन में फेंक देते हैं, पर उनका कैसे यूज़ करना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। पर उसके पहले अगर आपने अभी तक मेरा channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो लास्ट में लाइक कीजिएगा। देखिए इस तरीके से क्या होता है, हम दानों को तो कंज्यूम कर लेते हैं, खा लेते हैं या कहीं कुछ बनाने में यूज़ कर लेते हैं, पर छिलकों को वेस्ट कर देते हैं। इन्हें वेस्ट नहीं करना है, आपको इन्हें कलेक्ट करना है। कलेक्ट कर इस तरीके से आप कलेक्ट कर लीजिए इनको। देखिए ये CocoPeat का बेस्ट ऑप्शन है। CocoPeat पे आपको पैसे इन्वेस्ट करने पड़ते हैं और कभी-कभी आपके लोकल एरिया में CocoPeat अवेलेबल भी नहीं हो पाती है। पर अगर आप इन छिलकों का यूज़ करेंगे तो आपको CocoPeat पर इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा और CocoPeat की जगह आप इनको यूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत जल्दी से डिकम्पोज भी नहीं होती हैं। मैं आपको अभी आगे वीडियो में दिखाऊंगी कि कैसे मैंने पिछले साल इनका यूज़ किया था विंटर फ्लावरिंग प्लांट लगाने में और अपनी हैंगिंग बास्केट बनाने में। वो अभी तक मैं आपको दिखाऊंगी आगे कि अभी तक वो पूरी तरह से डिकम्पोज नहीं हुई हैं। आप इनका यूज़ कर सकते हैं हैंगिंग बास्केट को बनाने में। ये देखिए पानी मॉइस्चर को तो रिटेन करती ही करती हैं, साथ में आपकी हैंगिंग बास्केट को बहुत ही हल्का बना देती हैं। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इनको कैसे यूज़ करना है। मैं विंटर फ्लावरिंग प्लांट के लिए कुछ हैंगिंग्स बना रही हूँ, लेकिन मैं इनको ये छोटे वाले जो टब आते हैं इसी में मैं इनकी हैंगिंग बनाऊंगी। इस तरीके से मैंने होल करके इस पर टूटे हुए गमले के टुकड़े रख दिए हैं। अब मैं नीचे एक लेयर इन मूंगफली के छिलकों की लगा दूंगी। इससे क्या होगा कि ये नीचे रहेंगी, क्योंकि ये CocoPeat की तरह बहुत महीन नहीं है कि मिट्टी के साथ मिल जाएं, और अगर ये ऊपर रहेंगी तो अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए इस बार मैंने CocoPeat का यूज़ नहीं किया है, CocoPeat की जगह मैं इन छिलकों का ही यूज़ कर रही हूँ। और मैंने बाकी अपने बहुत सारे गमलों में इनका यूज़ किया हुआ है। इस तरीके से आप बिछा दीजिए नीचे एक लेयर इन छिलकों की। इसके बाद आप ऊपर मिट्टी डाल दीजिए। मैंने इस तरीके से बहुत सारे अपने गमले जो मैंने पिछली विंटर शॉपिंग की थी फ्लावरिंग वाली प्लांट्स की, उन सभी गमलों के पॉट्स को मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिया है। और ये आपकी कंपोस्ट की तरह भी काम आते जाती है, ये स्लो कंपोस्ट की तरह काम आती है क्योंकि ये धीरे धीरे डिकम्पोस्ट होती है। ये देखिए पिछले साल मैंने जो यूज़ किया था, ये देखिए अभी तक ये पूरी तरह से डिकम्पोज नहीं हो पाई है। ये अभी अपने शेप में ही है, पर ऐसे करने से ये पूरा पूरी तरीके से भुरभुरी हो जा रही है, मतलब ये डिकम्पोस्ट होने की बिल्कुल कगार पर है। ये देखिए पिछले साल से ये अभी तक मेरे गमलों में नीचे इसी तरीके से है। मैंने इसके साथ साथ कोको कॉयर का भी यूज़ किया था, आप चाहें तो वो भी कर सकते हैं। उसके बाद मिट्टी की लेयरिंग करके देखिए मैंने ऊपर प्लांट लगा दिए हैं।
इस तरीके से आप भी मूंगफली के छिलकों का यूज़ कर सकते हैं अपनी Gardening में। देखिए मैंने कितने सारे प्लांट इसी तरीके से लगा दिए हैं। ये सारी मेरी हैंगिंग बास्केट बहुत ही हल्की बनी हुई हैं। ये देखिए मैंने सारे प्लांट्स के नीचे इनको यूज़ किया हुआ है। उम्मीद करती हूँ इस बार आप भी इनका यूज़ करेंगे, इन्हें डस्टबिन में नहीं फेंकेंगे। Thank you for watching, see you in next video, bye bye.